आज हम महारास्ट का फेमस डिश जूनका बना रहे हैं, देखिए जूनका बहुत ही टेस्टी बनकर तयार हुआ है, कहीं से चिपका नहीं है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में इसे आप रोटी के साथ, पराठा के साथ, भाकरी के साथ खा सकते हो यह देखिए रोटी, जूनका, मिर्ची की चटनी, प्याज, हरी मिर्च, पर्फेक्ट खाना तयार है, चले देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है, ऐसी मज़ेदा रेसिपी देखने के लिए आप अपने चाइनल कुक्वीद मनुर्मा को सब्सक्राइब करें Hello friends, मैं हूँ मनुर्मा, कुक्वीद मनुर्मा में आप सब का बहुत-बहुत सवागत है जुनका बनाने के लिए पर हमने एक कटोरी वेसन लिये है एक कटोरी प्याज है जिसे हमने बारिक तुपड़ों में कट कर लिये है तीन बड़े साइस का प्याज है जितना वेसन है उतना ही प्याज लेंगे जुनका बहुत ही टेस्टी बनका तयार होता है बहुत सारा हरी धनिया हैं देखें, इसे हमने कट कर लिया है, 15-20 करी लसुन है, जिसे छील कर कुट लिया गया है एक हरी मिर्ची है, थोड़ा करी पत्ता है, दो बड़े चम्मच तेल है, पाउ चम्मच हल्दी पाउडर, पाउ चम्मच जीरा, पाउ चम्मच राई, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है लाल मिच पौड़ो थोड़ा ज्यादा लेना है तीखा अच्छा रगता है नमक है पाउ चमस स्वादा नुसर नमक है दो बड़े चमस तेल है अब हम जुनका बनाते हैं तेल डालेंगे हम तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे तेल गर्म हो चुका है अब इसमें हम राई डालेंगे राई थोड़ा तड़कने देंगे जीरा डालेंगे राई जीरा दोनों अच्छे से हम तड़का लेंगे ज़्यादा गर्म तेल में राई नहीं डालना है नहीं तो राई में से जली हूँ इसमेल आती है और कच्चा रह जाएगा तो कड़वा लगता है इसके लिए राई और जीरा का तड़कना बहुत ज़रूरी है, राई में से आवा जाने चाहिए तड़कने की देखे, राई तड़क चुका है, इसमें से आवा जाने लगी है तड़ तड़ अब इसी समय इसमें हम फिताओ लसुन डल देंगे इसे अच्छे से धुन लेंगे धुन का खाने में बहुत ही टेस्री लगता है भाकरी के साथ रोटी के साथ साथ में अगर मिर्ची का अच्छा रहे प्याज रहे बहुत ही टेस्री लगता है अब इसमें हम प्याज जाल देंगे हरी मिर्च करी पत्ता प्याज को हमें सॉफ्ट होने देना है, प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, इसका कलर ज्यादा चेंज नहीं करना है, प्याज को हम सॉफ्ट कर लेंगे प्याज सॉफ्ट हो चुका है, अब इसमें हम मसाले डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, इसे अच्छे से मिक्स करना है, देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, अब इसी समय इसमें हम बेसन डालेंगे, बेसन को अच्छे से भून लेना, इसमें जरा भी गोटली नहीं रहनी चाहिए, दो से तीन मिनट का समय लगेगा, इसमें से खुश्बू आने लगेगी जब बेसन अच्छे से भूना जाएगा तो, ऐसे प्रेस करके जो भी गोटली बनेगा, उसे हम निकाल देंगे, दो से तीन मिनट अच्छे से बेसन की भूनाई करना है, जब तक का बेसन में से खुश्बू नहीं आने लगेगी, तब तक हम बेसन को अच्छे से भून लेंगे, हरी धनिया भी डाल देंगे इसी समय हरी धनिया भी भूने जाएगा अच्छे से, बहुत अच्छी खुश्बू आने लगेगी, थोड़ा हरी धनिया हम बाद में डालेंगे उपर से, थोड़ा इसके साथ में भूल लेंगे, हरी धन्या के कॉंटिटी जिद्धा ज़्यादा रहेगा उतना ही अच्छा रहता है खुश्बू आती है बहुत अच्छी और टेस्टी बनकर तयार होता है देखें कहीं से गुटली पड़ी नहीं है पर अभी तो खुश्बू आया नहीं है बेशन में से इसके लिए हम और इसे भुनेंगे भुनते समय आँच धीमा या तो मिडियम रखना है तेज आँच नहीं रखना है अच्छे से भुना जा चुका है बहुत अच्छी खुश्बू आने लगी है बेशन में से देखें सब मसाले जो हमने डाले थे वो भी सब अच्छे से मिक्स हो गया है अब इस समय इसमें हम गरम पानी डालेंगे ठंडे पानी का यूज नहीं करेंगे हम पानी ज्यादा नहीं डलना है, पहले हम थोड़ा पानी डालेंगे इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे ज्यादा पानी डालेंगे पूरा एकदम गोला हो जाएगा, उसमें अच्छा नहीं बनेगा बस हम इतना ही पानी डालेंगे पाव कप के करीब पानी है, अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम, हरी धनिया डाल देंगे जो थोड़ा हमने बचा के रखे थे, मिक्स करना ऐसा अच्छे से, देखे, सब अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब इसे हम धक देंगे, धक कर 5-6 मिनट हमें पकाना है, एकडम slow आँच पर, आँच एकडम धीमी रहनी चाहिए, बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे, बेसन अच्छे से पक जाएगा, अगर 5-6 मिनट हम पकाएगे, बेसन बहुत अच्छे से पक जाएगा, ठोड़ यह थे दम धीमी आँच पर ढखक कर देखिए सब कैसे अलग-अलग हो रहे हैं मारा जुनका बनकर तयार हो गया है खुश्बू बहुत अच्छी आने लगी है अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप लाइक करिए शेयर करिए कुकविद मनुर्मा इस चैनल को सब्सक्राइब करिए बहुत ही टेस्टी लगता है जुनका महारास्ट का फेमस डीश है अगर हमें कुछ समझ में ना आए कि क्या सबजी बनाना है उस वक्त आप ए जुनका बना कर खाईए बहुत ही टेस्टी बनता है रोटी के साथ भाकरी के साथ साथ में मिर्ची का अचार लीजिए या तो मिर्ची की चटनी लीजिए कच्चा प्याज बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में अब हम गैस को बंद कर देंगे इसे ठक देंगे, कम से कम पांच मिनट हम इसे ठका हुआ रखेंगे, बाद में सर्व करेंगे देखिए मैं सर्व कर रही हूँ, देखिए पूरा अलग-अलग हो गया है जुनका, एक भी वेसन का कुछ भी देखिए चुपका नहीं है देखिए बहुत ही टेस्टी लगता है, आप एक बार एक रेसिपी जरूर ट्राइ करिए, इससे आप गर्मा गरम रोटी के साथ खाईए, मिर्ची का अच्छा लिजिए, और कमेंट करके बताएए आपको एक रेसिपी कैसी लगी